आर्टिकल 370 इसके एब्रोगेशन पर अब सुप्रीम फैसला आ चुका है पांच अगस 2019 को राष्टपती ने आर्टिकल 370 या धारा 370 को रद करने का जो फैसला लिया जिसे संसद ने 370 वोटों से पारित भी किया उस पर अब सुप्रीम कोट ने मोहर लगा दी है और कह दिय है कि राष्टपती जी का फैसला लिया बिलकुल सही था और सम्विदान के दाइरे में था इतना ही नहीं सुप्रीम कोट ने ये भी साफ कर दिया कि लदाख को केंदर शासित राज घोशित करने का फैसला भी केंदर सरकार ने सम्विदान के तहत ही लिया इतना ही नहीं सु कराये जाएं सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले पर जमू कश्मीर जमू में जश्न मनाया जा रहा है और श्रीनगर के लोगों ने खुशी जाहिर की है तस्वीरे साफ हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट की पांच जज की बेंच ने तीन अलग-अलग जज़्मेंट दिये लेकिन सबी ज़ज्मेंट इस बात पर एक दूसरे से एग्रीमेंट में थे और जज़्मेंट इस बात पर युनानेमस था कि 371 टेंप्ररी और ट्रांजिशनल आक्ट था आर्टिकल था जिसका काम जम्मू कश्मीर को अन्य भारत के साथ पूरी तरह जोड़ना है और भारत का सम्विधान सुप्रीम है भारत के सम्विधान के अंडर ही बाकी सब कुछ आता है और जम्मू कश्मीर की अपनी कोई अलग उसकी पहचान या संप्रभुता नहीं है भारत के आधीन होकर ही है और इसलिए धारा 370 का जाना उसको निकालना पूरी तरह से मनाये जा रहे हैं खासकर जस्टिस कॉल का जो जज्जमेंट था उस पर उन्होंने अलग से एक बात की उन्होंने कहा कि सरकार को चाहिए कि एक टूट और रिकंसिलियेशन कमिटी बनाई जाए जो उन सभी मानवाधिकारों के हनन के जितने भी कारे थे जो स्टेट और नॉ रिहाबिलिटेशन पर काम करे और उनको जस्टिस न्याय दिलाने बर भी पूरी तरह से सक्रियों हो सबसे बड़ी बात और इसलिए जम्मू और कश्मीर में खुर्शी की लहर वहीं कुछ ऐसी पुलिटिकल पार्टियां हैं जो इस फैसले से निराश है हताश है लेकिन उम तिरंगा का पड़ मनाया गया इस साल आजादी के अमरित महुतसव के तहत और 15 अगस को और वही तिरंगा आज भी लहराता हुआ दिख रहा है चलिए देखते हैं कि 370 काफ को हटाने का फैसला सही और इस फैसले को सही ठहराते हुए जस्टिस डीवाई चंद्रचूर के अंडरगर पांच जज़ की कॉंस्टिटूशन बेंच ने क्या कहा है उसमें जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस संजे किशन कॉल जस्टिस के कॉल ने इन्होंने अलग-अलग जज़मेंट लिके थे लेकिन जस्टिस चंद्रचूड ने जो पड़ा था उसको जस्टिस गवाई और जस्टिस सूरेकांथ ने अंडरलाइन किया था यानि तीन जज्जमेंट थे पांच जज की बेंच लेकिन सभी युनानिमस इस बात पर युनानिमस थे उसको सही तरीके से किया गया इस पर इन्होंने मोहर लगाई और ये भी कहा कि राष्टपती जी को 366 के आर्टिकल क्या सहरा लेने की आवशक्ता ही नहीं थी सुप्रीम कोड ने 5 अगर 2019 के फैसले को सही भी ठहराया साथ ही ये भी कहा केंदर के फैसले को सम्विदान के दाइरे में बताया और कहा कि जी सुरूट को अपनाया गया उसकी भी आवशक्ता नहीं थी जेनके के विले के साथ उसकी संप्रभूता खतम हो गई थी 1999 को जब यूवराज ने इंस्टूमेंट अव एक्सेशन को साइन किया और प्रोक्लमेशन किया तब से उसकी अलग से संप्रभूता खतम हो गई थी भारत के अंदर ही भारत के तिरंगे भारत के सम्विदान के अंदर ही जेन्सके का जम्मू कश्मीर का स्थित्व है युद्ध के हालात में 371 अंतिरिम व्यवस्ता थी टेंप्ररी और ट्रांजिशनल और जो जम्मू कश्मीर का अलग से सम्विदान था उसका धे यही था कि वो अलग से उसके लिए वो भारत में उसके संपूर्ण विलय के लिए काम करे उसकी अलग से संपूरभुता बनाया रखे ऐसा बिलकुल नहीं था साथ ही फैसले पर प्रधानमत्री नरिंद्र मोदी जी ने वी ट्वीट किया और इसे एतिहासिक बताया पीम ने अपने ट्वीट में कहा कि अनुछेद 370 को निरस्त करने पर आज सुप्रीम कोट का फैसला एतिहासिक है और उन्होंने कहा कि और पाच अगस को भारत की संसत द गहन ग्यान से एकता के मूल सार को बना कर रखा है और इसको निरस्त करने पर सुप्रीम कोट का फैसला समवेधानिक है प्रगती और एकता की और शांदार घुशना है न्यायले अपने गहन ग्यान से एकता के मूल सार को मस्बूत रखा है मूल सार को मस्बूत रखा है जिस प्रगति का लाब ना केवल आप तक पहुंचे बलकि इसका लाब हमारे समाज के सबसे कमजोर और हाशिये पर रहने वाले लोग वर्गों तक भी पहुंचे जो अनुच्छे 370 के कारण पीड़ित थे आज का फैसला सिर्फ कानूनी फैसला नहीं है ये आशा की किरण है उच् ग्रह मंतरी अमिच शा ने भी ट्वीट किया है और सुप्रीम कोड के फैसले का स्वागत करते हुए का है कि 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर में शांती बहाल हुई है उन्होंने का मैं आर्टिकल 370 को खतम करने के फैसले को बरकरार रखने वाले भारत के माननीय सर्वो च नायले के फैसले का स्वागत करता हूँ पाच अगत 2019 को प्रदान मंतिर नरेंद्र मोधी जी ने आर्टिकल 370 को निरस्ट करने का दूर दर्शी निरने लिया तब से जब मू कश्मीर में शांती और समानिस्तिती लोट आई है कभी हिंसा से जूज रही घाटी में विकास औ को बढ़ा दिया है आज सुप्रीम कोट के फैसले ने साबित कर दिया है कि आर्टिकल 370 को हटाने का फैसला पूरी तरह से समवय धानिक था विक्रांत इस वक्त हमारे साथ है अमिताब सिना मारे साथ है रिफत अब्दुल्ला भी उसी जगे से साथ है जहां पहले कभी बैरिकेड लगाया जाते थे वहाँ पर पूरी तरह से फैंसिंग हुआ करती थी वो वही घंटा घर है इतिहासे जो आज शाम को तिरंगे में न है कि शामा प्रसाद मुखरजी ने श्रीनगर में कैद में दम तोड़ा था क्योंकि आंदोलन उनका था एक देश, एक निशान, एक सम्विधान और इसी आंदोलन से जुड़े 370 को हटाने के लिए बतौर एक कारे करता अब जो प्रधान मंत्री है उस वक्त राज RSS के कार करता थे, वो वहाँ धरने पर बैठे थे, 1990 के दशक में यहाँ पर अंदोलन चलाये गए थे, इसी धारा 370 को हटाने की मुहीम और आज सुप्रीम कोट ने कहा कि प्रेजिडेंट कभी भी इसे हटा सकते थे, उनके पास ये पावर्स थे अरण सीधा सा है ना, जो 70 वर्ष में जो हुआ उसको सुप्रीम कोट ने माना है कि कंस्टिचूशन को बरकरार रखने का, कंस्टिचूशन से जम्मो कश्मीर को इंटेग्रेट करने का, ऐसा कोई काम नहीं हुआ, जिससे वो भारत की मुकेधारा में आ सके, इसलिए 370 हटा बिल्कुल सही है, इसको स्थाई करार दिया है सुप्रीम कोट ने, मुझे लगता है अब इफ्स और बट्स के सारी चीजें, सारी अटकले अब समाप्त हो चुकी हैं, दूसरा जो सबसे महत्यपूर्ण है, रधान मंत्री मोदी ने एक सपना देखा था, संग का सपना था, जनसंग का सपना था, बीजेपी के हर मेनिफेस्टों का ये एक एक इडेंडा होता था, कि जम्मु कश्मीर से धारा 370 हटाना है, अनन उसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाया गया है, अब जम से 370 हटा है, 3-4 चीजे तो साफ हो गई हैं, पहला कि जम्मु कश्मीर में 370 के च जिसमें जिसमें कई ऐसी जातिया थी, जिनको कोई वोटिंग राइट्स नहीं था, उनको राइट्स दिये गया है, दूसरा, जम्मु कश्मीर में 2 या 3 पाटियों का राजी चलता था, PDP या फिर नैशनल कॉन्फरेंज, अगर उनको हटा दें, तो अब जम्मु कश्मीर म पूरी सरका, जो नहीं नेताओं की है, वो सामने आ रही है, देखे हो तो बहुत कुछ रा, ये पहले नहीं हो सकता था, क्या पहली बात, दूसरी बात, अभी रिफट से बात करते हैं, फिर विकरांद भाई, आप सुप्रीम कोट के सामने खड़े हैं, कोट ने क्या का, उस सब सामान में लग रहा है, आपके पीछे तो, हलचल चल रही है, जम्मू कश्मीर के आम निवासी, अपने अपनी दिनचरिया में लगे हुए हैं, मंडे का बिजी मंडे आफ्टनून, जी जी अनन्द है, बिल्कुल जिस तरीके से आपने कहा कि सब कुछ नॉर्मल है, मैं गंटागर सिरीनगर पे हूँ, जो इत्यासिक है, और यहां लाल चोक में सब कुछ नॉर्मल है, दुकाने खुली हैं, लोग चल रहे हैं, हलांकि सब को इंतजार था, सब लोग बेसबरी से वेट कर रहे थे इस वर्डिक्ट का, लोग उन्हें वर्डिक्ट सुना, कोई ऐसा रियक्शन नहीं है, जिसे हम एडवर्स कहें या अन्टूर्ड कहें, हलांकि प्रकॉशनरी मेजर्स लिए गए थे, आप देख सकते हैं, यहां पर पुलीस, यार, पिया पूर, बाकई, अ आज यहां पर हालात बिल्कुल सामानिय है, दरना नहीं है, लाल चो का गंटागर भी बदल गया, नया बनाया गया, इसको सुमार्ट स्टी प्रोजक्ट के तहत जो है, प्रोग्रेस में लाया गया, और यहां पर काफी सरे डेवल्लप्मेंटल प्रोजक्ट्स जो हैं, वो लाए गए और यहां पर विकास की कोशिश हैं की जा रही है लेकिन जहां तक इस फैसले की बात है यह अब मानना पड़ेगा कि 370 और 35 से अब वापस आने वाला नहीं है अब स्टेट हुड रेस्टोर किया जाएगा इलेक्शन होंगे, पॉलिटिकल प्रॉसस चलेगा, लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टी सुप्रीम कोट में गई थी, इस केस को लडने के लिए, पेटिशन दायर की थी लड रहे थे, वो डिसपॉइंटिट थे उमर अबदुला ने ट्वीट किया, कहा वो डिसपॉइंटिट थे